कहानी के शुरुवात में ही हम बलराज नाम के एक छोटे से बच्चे को देखते हैं चोके अपने मा के साथ बॉंबे आता है और वो छोटे मुटे काम करके अपने जिन्देगी जी रहा था इसके बाद 20 साल बीद जाते हैं और 1969 के बॉंबे को हम देखते हैं और बलराज अब बरा हो जुका था और वो एक स्ट्रीट फाइटर था और इसी से अपना गुजारा कर रहा था इसके बाद हम रोजी नाम की एक लड़की को देखते हैं जिसके जिन्देगी भी काफी मुश्किलों से भरी हुए थी और रोजी के एक टीचर उसे गाना सिखाने के नाम पर उ रोजी को देखते ही वो रोजी को पसंद करने लगता है इसके बाद वो कुछ दिनों तक रोजी को फॉलो करता है बलराज देखता है कि रोजी हमेशा पैसे वाले इंसानों के साथ ही घुमा करती थी और बलराज को लगता है कि अगर उसके पास पर पैसा होगा तो रोजी शाइद उससे प्यार करने लगे। इसके बाद बलराज तैय करता है कि वो किसी भी हालत में एक अमिर आदमी बनेगा। और बॉंबे आने के बाद से ही बच्पन से ही बलराज का एक फ्रेंट था जिसका नाम था चिम्मन। इसके बाद बलराज और चिम्मन ज्यादा पैसे कमाने के लालच में कुछ गलत काम करना शुरू करते हैं। और इसी दोरन काईजात खंबाटा नाम के एक आदमी की नेजर इन दोनों पर पड़ती है। और खंबाटा बलराज को देखकर काफी इंप्रेस होता है। और उसे लगता है कि बलराज उसके काम का आदमी है। इसके बाद वो बलराज और चिम्मन को काम पर रख लेता है। इसके पाद दिरे बलराज और खंबाटा मिलकर बॉम्बे वेलवेट नाम के एक कलब ओपिन करते हैं। और खंबार्टा इस पूरे क्लब के जिम्एदारी बन राच पर दे देते हैं, और वो बन राच को एक निक्नेम देते हैं, जौनी, और इसके बाद से ही सब बन राच को जौनी के नाम से ही जानने लगते हैं. को समालने के इलावा भी जौनी और चीमन खंबार्टा के लिए कुछ छोटे मूटे काम भी किया करते थे दरसल खंबार्टा का बिजनेस बहुत बढ़ा था और उसके इलिगल बिजनेसेंस भी थे जो के वो बॉमर वेलवेट क्लब के पीछे चलाता था और इसी दौरन कुछ पॉलिटिशियन्स बिजनेसमैन खंबार्टा के रास्ते के बीच आ रहे थे और ऐसे ही एक मिनिस्टर की कुछ प्राइवेट फोटोज खंबार्टा के कहने पर जौनी लेता है और उसके बाद उस फोटोग्रेफ्स को देखा कर खंबार्टा उस मिनिस्टर को ब्लैक मेल कर रहती है और जौनी ने भी इसी रिपोटर के साथ रोजी को देखा था और वो रिपोटर भी जानता था कि जौनी रोजी के लिए पागल है इसलिए वो रोजी को जौनी के पास भेजता है जैसे के रोजी जौनी के साथ रहकर उसके इनफर्मेशन उसे लाकर दे और रोजी कि दिरे धिरे जौनी और रोजी एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं दूसरे तरफ खंबाटा और जौनी के इलीगल काम भी चल रहे थे और एक दिन वो लोग कुछ बड़े बड़े लोगों के साथ मीटिंग कर रहे थे और इस मीटिंग की एक फोटोग्राइफ लिख हो ज इसलिए जौनी को नुकसान पहुंचे ऐसा कोई भी काम भू करने के लिए तयार नहीं थे लेकिन जिमी मिस्ट्री रोजी को धंकाता है और उसकी सारी असलियत जौनी को बता देने की बात करता है जिस बात से रोजी काफी डर जाती है और वो जौनी की सारे इंफर्मेशन जिमी मिस्ट्री को ला कर देती है और न्यूज में उस मेटिंग की फोटो देखकर खंबाठा को रोजी पर शक होता है और वो जौनी को रोजी के खिलफ उकसाता है और कहता है कि शायद रोजी इस रीपोर्टर की इनवर्मेंट का काम कर रही है और जो बात सुन कर जौनी भी बहुत गुसा हो जाता है इसके बाद घंबाटा जोनी को डोजी को मारने के लिए कहता है और इसके बाद दिखाया जाता है कि रोजी के घर में बॉम ब्लास्ट हो जाता है और रोजी की मौत हो जाती है लेकिन फिर रोजी के फ्यूनरल में रोजी की तरही दिखने वाली एक लड़की को सब देखते हैं और जो खुद को रोजी की जुर्वा बेहन रीटा कहती है और फिर ये दिखाया जाता है दरसल जौनी ने रोजी को नहीं मारा था उसे घर में वाम फिट करके वो रोजी की जगह एक दूसरी औरत को रखकर रोजी को लेकर वहाँ से भाग जा लेकिन खंबाटा और बागे सब लोग रोजी को रीटा के रूप में देखते हैं और उन लोगों को रीटा पर शक भी होता है और इसके बाद आखिरकार को रोजी की अस्लियत पता चल जाती हैं और इसके बाद जौनी और खंबाटा एक दूसरे से बात करते हैं और भाग जॉनी को धमकाता है लेकिन इसके बाद जॉनी भी खंबाटा को कहता है कि वो रूजे से तूर रहे है वरना खंबाटा के लिए अच्छा नहीं होगा और फिर जॉनी और खंबाटा दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं इसके बाद खंबाटा चिम्मन को जॉनी को मारने के लिए कहता है वो कहता है कि जॉनी और रोजे अगर जियेंगे तो उन लोगों के लिए बहुत मुसिबत होगी और वो चिम्मन को इसके बदले बहुत सारे पैसे देने का ओफर देता है इसके बाद चीम्मन जोनी से मिलने के लिए जाता है और वो जोनी को सारा सच कह देता है फिर जोनी और चीम्मन को मारने के लिए खंबाटा कुछ गुंडे भेजता है और इन लोगों से ही लड़ते हुए चीममन की मौत हो जाती है और चीममन की मौत से जॉनी बिलकुल तूट जाता है इसके बाद जॉनी रोजी से मिलता है और वो दोनों मिलकर खंबाटा से लिपटने के बारे में सोचते हैं इसे दौरान खंबाटा एक दिन रोजी को किड़ करवा लेता है और फिर वो prefix क्लब करने के लिए लेकिन दूसरी तरफ ने एक बहुत बड़े उनी के साथ टी करने के लिए रखा जॉनी पहले खमबाटा के सामने गिरगीराता है और कहता है कि वो कुई लजाय नहीं करना चाहता है बस वो रोजी को छोड़ा दे लिकिन खमबाटा जॉनी को गुश्ऽा दिलाने के लिए रोजी पर घुली चला देता है और कहता है कि कुछी देर में रोजी की मौत हो जाएगी लेकिन अगर जोनी चाहे तो रोजी को यहाँ से बचा कर लेकर जा सकता है ये बात सुनकर जोनी को बहुत गुस्सा आता है और पहले वो उस आदमी को मारता है फिर वो खंबाटा को मार ढालता है और जब जोनी रोजी को क्लब से बाहर लेकर जा रहा था तब ही हम देखते हैं कि पूरी पुलिस पोर्स जॉनी को पकरने के लिए यह पर आये हुए थे दरसल बहुत दिनों से ही पुलिस के नजर खंबाटा और जॉनी पर थी और वो लोग एक मौका तलाश रहे थे इन लोगों को पकरने के लिए और आखिर कर उन लोगों को वो मौका मिल जाता है और पुलिस जॉनी को यहाँ पर रंगे हाथों पकरने के लिए ही आये थे इसके बाद जॉनी को देखकर ही वो लोग उस पर गूली चला देते हैं और जॉनी के वही परी मौत हो जाती है और आखिर कर हमें यह पता चलता ह के रोज़े की चान बज गई थे और इन सब के बाद वो गुआ के एक क्लब में गाना गाती थी और रोजी अपने जिन्देगे के अपने दिनो तब याद करके ही गाना गाती थे और इसे के साथ ये कहानी यही ways कि जाती है